नमस्कार, मेरा नाम है प्रशांत मिश्रा और आप देख रहे हैं ABNEWSINDIA. खास मुलाकात के इस अंक में आज हमारे साथ हैं bharatiya janata party के पुराने सिपाही और राष्ट्रीय कार्यकारिणी किसान मोर्चा के पूर्व सदस्य विवेक सिंह उर्फ GUDDU BHIYA. विवेक जी, आपका बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
विवेक जी, 2022 में चुनाव है, ऐसे में आप bharatiya janata party को कहाँ देखते हैं?
बीजेपी जब सत्ता में आ रही थी तो हमने कुछ वादे किए थे। गुंडा राज खत्म करेंगे, वो हमने किया। अवैध कब्जों को समाप्त किया जाएगा, वो हमने किया। किसानों को ऋण माफ़ी करेंगे, वो हमने किया। महिलाओं की सुरक्षा होगी, वो हमने किया। आप डेटा उठाइए, हमारा काम क्या कहते
अच्छा, तो आपने कहा कि प्रदेश की आपने तमाम योजनाएं गिनाई कि योगी जी का हर वर्ग को समर्थन प्राप्त है और हर वर्ग के लिए उन्होंने किया, लेकिन इसके बावजूद योगी जी पर एक आरोप लगता है कि उन्होंने एक खास वर्ग के लिए काम किया है।
नहीं, जो ये कहते हैं वो बिल्कुल गलत है। योगी जी जाति, धर्म, मजहब सबसे ऊपर उठ चुके हैं और यही कारण है कि प्रदेश की 22 करोड़ की अधिक जनता आज योगी जी का गुणगान करती है।
आपका कहना है कि योगी जी धर्म, राजनीति और मजहब से ऊपर उठ चुके हैं, उन्होंने लगातार सबके लिए काम किया है। लेकिन इन सब के बीच में एक सवाल ये है कि आप राजनीति में bharatiya janata party में पुराने सिपाही हैं, लेकिन उसके बावजूद आप पार्टी में अभी कोई खास पद पर नहीं है, क्या कारण मानते हैं?
मैं पार्टी के लिए काम करता हूं, मुझे पद की कोई भी लालसा नहीं है। मैं bharatiya janata party का सिपाही हूं और जीवन भर bharatiya janata party के लिए मैं काम करता रहूँगा।
यानी आपको जो पद दिया जाएगा वो आप आगे काम करने के लिए उस पर तैयार
हाँ, जो पद मुझे मिलेगा मैं उसे स्वीकार करूँगा, उस पर मैं काम करूँ।
हैं। जी बिल्कुल, लेकिन आप लगातार चूंकि बीजेपी के बड़े नेताओं के साथ में आपकी लगातार मुलाकातें रहती हैं, rajnath singh के साथ में आप लगातार देखे जाते हैं, ऐसे में आप विवेक सिंह जी अपने आप को किस रूप में परिभाषित करते हैं?
जी बिल्कुल, बीजेपी के बड़े नेताओं का आशीर्वाद मिलता रहा है। माननीय rajnath singh जी सम्मानित हैं। रही बात करो तो मेरी अपना जीवन मैं समाज को समर्पित किया है और मैंने व्यक्तिगत कुछ नहीं किया।
तो ये थे हमारे साथ में विवेक सिंह उर्फ GUDDU BHIYA, जिन्होंने कहा कि उन्होंने अपना जीवन राजनीति के माध्यम से समाज को समर्पित किया है, उन्होंने व्यक्तिगत रूप से कुछ नहीं किया है। हालांकि उन्होंने ये भी कहा कि योगी जी का काम है वो बोलता है और 2022 में एक बार फिर से उनकी सरकार बनने जा रही है। कैमरा पर्सन ऋषि यादव के साथ Prashant Mishra, ABNEWSINDIA.